यूपी पंचायत चुनाव, वोटरों के लिए बनवाई दो क्विंटल जलेबी, एक हज़ार समोसे, दस हुए गिरफ्तार। दोस्तों, यूपी में पंचायत चुनाव चल रहे हैं। इस चुनाव में भी प्रत्याशी वोटरों को लुभाने के लिए कई हथकंडे दे रहे हैं। कहीं मीट, शराब, कहीं पैसे तो कहीं कपड़े बांटे जा रहे हैं। लेकिन इस खबर से आपको पता चलेगा कि प्रत्याशी ने मिठाई की बड़ी दुकान सी लगा दी, मानो ऐसा लग रहा हो कि उसके घर में शादी हो। दरअसल उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनावों में जीतने के लिए उम्मीदवार मिठाई का सहारा ले रहे हैं। अमरोहा में एक हफ्ते पहले 100 किलो रसगुल्ले जब्त होने के बाद अब उन्नाव में पुलिस ने दो कुंटल जलेबी और एक हज़ार से अधिक समोसे जब्त किए हैं। ये जलेबी और समोसे वोटरों को लुभाने के मकसद से प्रधान पद के प्रत्याशी राजू मौर्य के घर बनवाए जा रहे थे। जानकारी के मुताबिक हसनगंज के सीओ आर के शुक्ला ने बताया कि गांव पिछवाड़ा में प्रधान पद उम्मीदवार राजू मौर्य ने कोरोना प्रोटोकॉल की परवाह किए बिना लोगों की भीड़ इकट्ठा कर ली थी। आचार संहिता का उल्लंघन मानते हुए पुलिस ने कार्रवाई की और 10 लोगों को गिरफ्तार कर लिया। उन्नाव में पंचायत चुनाव को लेकर उम्मीदवारों की तरफ से किसी भी तरह की अनियमितता न होने देने के लिए जिला प्रशासन ने कमर कस रखी है। शनिवार को हसनपुर पुलिस को सूचना मिली कि गांव पिछवाड़ा में ग्राम प्रधान पद के उम्मीदवार राजू मौर्य की ओर से वोटरों को लुभाने के मकसद से अपने घर में बड़ी मात्रा में जलेबी और समोसे बनवाए जा रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सूचना को सही पाया। मौके से 200 किलो जलेबी, 1050 समोसे के अलावा मैदा, घी जैसी कच्ची सामग्री, भट्टी सिलेंडर को जब्त किया गया। इसी के साथ ही आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में मुकदमा दर्ज किया गया है। करीब एक हफ्ते पहले अमरोहा जिले के रुखालू गांव में ग्राम प्रधान के लिए चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे चंद्रसेन की ओर से भी वोटरों में रसगुल्ले बांटने की कोशिश की गई थी। तब चंद्रसेन के घर से पॉलीथीन की थैलियों में करीब 100 किलो रसगुल्ले जब्त किए गए थे। साथ ही मौके से चंद्रसेन की पत्नी के भाई सोहनवीर को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने बरामद किए गए पूरे माल को गड्ढा खोदकर डंप कर दिया है। आप देख रहे थे द दस्तक 24। धन्यवाद।